हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है ITI PLUS के एक नए वीडियो के साथ में। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। तो यहाँ, यहाँ पर CISF की ओर से काफ़ी बम्पर भर्ती निकल के आई है। फ्रेंड्स, अगर आप, आप ITI किए हुए हैं, ठीक है, तो इसमें आपके लिए अपॉर्चुनिटी है, रिक्रूटमेंट आई हुई, इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं फ्रेंड, ठीक है। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी जाकर आपको जो है जानकारी मिल पाएगी किस पोस्ट के लिए, किस स्टेट के लिए कितने सीटें हैं, कैसे आपको अप्लाई करनी है, कैसे अप्लाई होगा, ठीक है, एप्लीकेशन फी कितने लगेंगे, लास्ट डेट कब तक है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से हम देने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक है। तो इस वीडियो को पूरा देखिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लोगों तक पहुँचाइए, ताकि जो है उनको भी इसके बारे में जानकारी हो जाए। चलिए चलते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन की ओर। जैसे कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स की ओर से नोटिस है, जिसमें जो कांस्टेबल रिक्रूटमेंट है, इसमें एम्प्लॉयमेंट नंबर क्या है आप देख सकते हैं यहाँ पर। अब जो है इसके डेट के बारे में सबसे पहले बात कर लेते हैं। इसका डेट जो है कब से शुरू हो रहा है, तो 21/11 से लेकर के है ना 20/12, है ना, 21/11 से लेकर के 20/12 के बीच में आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और 20/12 को रात 11 बजे ये फॉर्म जो अप्लाई होना बंद हो जाएगा। इसका जो सैलरी है, आपका पे स्केल क्या होने वाली है, तो लेवल 3 के अनुसार 21,700 से लेके 69,100 के बीच आपको जो है मिलने वाला है आपकी सैलरी, ठीक है। और जो पेंशन होता है वो नेशनल पेंशन स्कीम के तहत जो है, इसके तहत आपको पेंशन मिलेगी। इसका एग्जाम जो है एग्जाम ऑनलाइन होगा, ठीक है, ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन OMR बेस्ड हो सकता है, ठीक है, OMR बेस्ड होगा। इसमें आपका PST, PET, document verification, medical, है ना, ये सारी चीज़ें से ट्रेड टेस्ट होकर गुजरना होगा, तब जो है आपके इसमें फाइनल सिलेक्शन होने वाले हैं, ठीक है। तो जो है <coughs> ये लेवल 3 का आपका वेतन है 21,700 लेके। अच्छा, चलिए बात करते हैं जो है किस पोस्ट के लिए कितने Vacancy है, कौन कौन ट्रेड वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड्स आपके सामने Vacancy टेबल मैं यहाँ पर रख रहा हूँ। कुक की आप देख सकते हैं, कुक की Vacancy है यहाँ पर 304 Vacancy है कुक की। आप यहाँ पर देख लीजिए कुक की 304 Vacancy है। और यहाँ पर कोबलर की यहाँ पर कितनी Vacancy है, 6 Vacancy है। उसके बाद टेलर की यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स 27 Vacancy, बार्बर की 102 Vacancy, वाशरमैन की 118, स्वीपर की 199 और यहाँ पर पेंटर की 1, मेसन की 12, प्लम्बर की, प्लम्बर की 4, माली की 3, वेल्डर का 3। यहाँ पर इस ट्रेड से अगर आप ITI कर रखे हैं इन सभी ट्रेडों से, है ना, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। कोबलर की एक पोस्ट है, बार्बर की 7 पोस्ट, जो कि बैकलॉग Vacancy है। कुल मिलाकर कहते हैं आप सात सौ सतासी, ठीक है, 787 Vacancy है, है ना। तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी आप देख सकते हैं किस रीजन के लिए कितनी सीटें हैं, है ना। इसमें रीजन वाइज Vacancy आई हुई है, तो इस अनुसार से आप, आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स कि जो है आपको अप्लाई कैसे करनी है, है ना, <coughs> एप्लीकेशंस पे कितने देने होंगे, ठीक है। तो आपको अप्लाई करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पर लिंक दिया हुआ है, C I S F R E C double T dot in इस वेबसाइट पर जाकर के आपको अप्लाई करना होगा, ठीक है। अप्लाई करने के लिए कैसे अप्लाई करना है विशेष जानकारी अपने व्हाट्सएप से भी पूछ सकते हैं या फिर मेरे Telegram ज्वाइन कर लीजिए इस पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए, ठीक है। फ्रेंड्स, ये सारी जानकारी आपको जो है एप्लीकेशन फ़ी आपको कितने देने पड़ेंगे, आप फ्रेंड्स आप देख सकते हैं एप्लीकेशन फ़ी आपको यहाँ पर सौ रुपये देने होंगे, ठीक है। सौ रुपये देने होंगे, जो कि क्या होगा फ्रेंड्स, यहाँ पर सौ रुपये आपको ऑनलाइन देने होंगे, ठीक है। ऑनलाइन देने के लिए इसमें आपको इस वेबसाइट से जाना होगा, ठीक है। सबसे पहले आपका यहाँ पर होगा फ्रेंड्स, ए, ए, आपको सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बता देते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होने वाली है। सिलेक्शन प्रोसेस के लिए आपको सबसे पहले सबसे पहले आपको यहाँ पर पीएसटी, पीईटी, डॉक्यूमेंटेशन और ट्रेड टेस्ट से गुजरना होगा, ठीक है। सबसे पहले आपको डॉक्यूमेंटेशन, पीएसटी, पीईटी से गुजरना होगा। देन उसके बाद आपको जो है ओएमआर बेस्ड या फिर सीबीटी बेस्ड में आपका एग्जामिनेशन होंगे, बाइलिंगुअल होगा जो कि हिंदी और इंग्लिश में, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, आप देख सकते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी आपको दिखा देते हैं क्या क्या है इसके लिए, कौन कौन इसके लिए अप्लाई कर सकता है। तो अगर आपका एज 18 से 23 साल के बीच में है, एक आठ दो हज़ार बाईस के बीच में बीच और आपका जो है जन्मतिथि दो आठ निन्यानवे और एक आठ एक आठ दो हज़ार चार के बीच में है, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए हाइट कितनी होनी चाहिए फ्रेंड्स, इसके लिए फिजिकल स्टैंडर्ड जो है कम से कम आपको एक सत्तर, एक सेवेंटी सेंटीमीटर आपका हाइट होनी चाहिए। साइज चेस्ट जो है आपका अस्सी होना चाहिए और पाँच सेंटीमीटर एक्सपेंशन होना चाहिए आपके चेस्ट में, तो तो ही आपके लिए अप्लाई कर सकते हैं। फीमेल के लिए यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, फीमेल के लिए जो हाइट है वन फिफ्टी सेवन रखा गया है सभी कैटेगरी के लिए, और फीमेल के लिए तो आपको पता है। तो ये सारी चीज़ें आपको, बाकी अगर आप इस रीजन से आते हैं जैसे कि मणिपुर, असम, कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, लेह लद्दाख से, तो आपको जो है हाइट यहाँ पर एक पैंसठ, फीमेल के लिए एक पचपन और चेस्ट जो है सेवेंटी एट मांगा जाता है, ठीक है। क्योंकि ये जो है स्पेशल जोन्स के अंतर्गत आते हैं तो इनके लिए काफ़ी सारी छूट इसमें दी गई है, ठीक है। तो इस Vacancy को आप अप्लाई कर सकते हो, है ना। एजुकेशन क्वालिफिकेशंस वही है, आप मैट्रिकुलेशन पास होनी चाहिए, है ना। अगर आप मैट्रिक पास है और इन सभी ट्रेडों से आईटीआई कर रखा है तो आप उसके लिए एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं, ठीक। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको कोई सलाह सुझाव हो तो नीचे दे सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, चैनल पर नहीं हो तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।